दोस्तों मैं अतुल गुपता आपका दोस्त आपका गाइट आपके सामने लेके आया हूँ है नि मैं चेरिटेवर मिशन सोसाइटी बस सन्राइज ग्रूप ऑफ कंपनी आपको वो आप हमें बहुत अच्छी तरह से जानते हैं सन्राइज की तरफ से इस चैनल पे काफी सारे वीडियो आई है आज तक और उन वीडियो में आपने देखा कि सन्राइज कंपनी और और यहनी खेती कराती है Het HAIR इंगरा इक लियुक घ्रवीजए लेमंगरश की वह सारी टेख सी कि तर आधि है आप बहुत सारे लोग हमारे पास इन वीडियोज को देख करके हर महीने ट्रैनिंग लेने आते हैं और उनके मन में यह उत्सुकता होती है कि बहुत सारे लोग जो है वीडियो तो पोस्ट करते हैं लेकिन उनकी यहां पर सच्चाई क्या है क्या वो गलत तो नहीं है क्या वो सही तो है क्या वो आउट में बहुत सारे लोग हमारे पास तब पहुंच नहीं पाते और केवल बात करके ही अपने जीवन में आगे बढ़ने का जो एक रास्ता था उसको छोड़ देते हैं मैं आज आपके सामने यह बताना चाहता हूं कि आज यह वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि आप सब यह देखें कि हम लोग क्या क्या कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं पहले तुम्हें यह बताना चाहता हूं कि देखें यह परीशर है 162 एकड़ का परीशर है और इस परीशर में श्री पिंजरापॉर गौशाला यह टॉप रोड पर है जहां पर यह हैंनी में चरेटेवल मिशन सुसाइटी जो कि 1997 में इसका राइस्टेशन किया गया करता है झाल झाल Sunrise group of company के ही established organization में है Sunrise का ही है यह और यहाँ पर हम लोग medicinal plants की cultivation करते हैं processing करते हैं वा marketing करते हैं किस तरीके से हमारी company काम करती है यह मैं आपको दिखाना चाहता हूँ आईए बहुत सारे मित्रों ने आज तर यह देखा होगा कि Sunrise company और HCMS के बहुत सारे पोस्ट आते हैं क्या यह गलत तो नहीं है company क्योंकि यह सरीव और सरीव खेती करने को प्रोसाइट करती है लेकिन जो भी किसान लोगों ने हमारे साथ क्या क्या करती है यह हमारा आश्रम है प्रसिच्छन आश्रम जिसमें हर्बल आयर्वेडिक आश्रदी पादपों की खेती के बारे में बताया जाता है यह आश्रम है कि इसमें प्रसिच्छन केंद रहे तथा इसमें हमारी कंपनी के उत्पादों का प्रदर्शन है क्योंकि हमारी कंपनी जो प्रोडेक्ट बनाती है उस प्रोड़क्ट की क्या क्या प्रोड़क्ट बनाती है और कैसे मार्केटिंग करती है यह हमारा आज का विशे होगा आई सबसे पहले मैं आज उन किसान भाईयों को अश्वर करना चाहता हूं किसान भाईयों को मैट स्वर करनी हैं लेकिन उनको डाउट है कि माल खरीदा जाएगा या नहीं खरीदा जाएगा क्योंकि मार्केट में बहुत सारे लोग हैं जो कि खुद की असफलता के कारण दूसरे व्यक्ति को भी टी मोटीवेट करते खुद भी कुछ नहीं कर पाते द किसान भाईयों मैं सबसे पहले आपको बताना चाता हूँ संराइज जो ग्रूप ऑफ कंपनी है यह बेल इस्टेबलिस कंपनी है ब्रांड रेजिस्टर कंपनी है इस कंपनी का 2007 में इस्टेबलिश्मेंट हुआ था इसकी वेबसाइड है www.sunriseagriland.com इस कंपनी की दूसरी वेबसाइड है organicfoodproducts.co.in यह हमारी दो वेबसाइड है हमारी सॉसाइटी की जो वेबसाइड है hcms.org.in मैं आपको यह बताना चाता हूँ कि हमारी कंपनी के जो प्रोडेक्ट हैं लगबग 360 प्रोडेक्ट की मैनिफेक्चिंग करते हैं हम लोग और यह स प्रोडेक्ट के लिए करते हैं बड़ी बड़ी कंपनीयों के लिए करते हैं जिससे कि वो कंपनीयां जो है हमसे माल बना करके क्योंकि हमारा माल शुद्ध होता है किसान उसको खेती करता है और हम उसको प्रोसेस करके उसको बना करके देते हैं तो लोगों का भरोसा है हमार यहां पर कोई भी माल रखा हुआ है वो संराइज ब्रांड पर है आप यहां देख सकते हैं किसी तरिफला पाउडर है जिंजर पाउडर है तुलसी पाउडर है ग्रिण की ती है जो किसान घ्रींटी हो गाता हो ग्रीन टी का है जो राजमा उगाता है वह राजमा चल लिए काबोली चना आप क्योंकि भारत के अदर अशन है कोई यहां और हमारी किसान कोई दूब्याट मुरींगंगा पाउडर सभी सभी तरह के सभी मडीशनल साप्कों हम यहांब ये एक फ्रेम है यह आपके विजजिटी पेपर रखने पीपर का है यह डायरिया है गिफ पैक के लिए चोटी-चोटी सुंदर-सुंदर यह डायरिया है आप देखिए यह टिशू पेपर का है यह आप देख सकते हैं अ संस्ता के द्वारा में किसान मैगजीन च्छापी जाती है जो हर मैगने ये किसानों किसान और हैं यह और किसान की यह जानकारी ओद्जवान किसान है जो कि कुछ करना चाहते हैं तो इसको घ्रांथे पर इसको मंगवा तra यह देखिए आप दूबबत्ती यह बहुत ही अच्छी दूबबत्ती है घाए के कोबर से बनी वही दूबबत्ती है जो आईए ऐसे आप जो किसान एलो-वीरा की घंटी करते हैं उन किसानों को हम बताना जाते हैं कि हम एलो वीरा का सबसे पहले तो ये जूस बनाते हैं, एलो वीरा का पाउडर बनाते हैं, आवला का पाउडर बनाते हैं, ये जिन आवला की केंडी बनाते हैं, एलो वीरा वीट ग्रास का जूस बनाते हैं, ये ओबिसिटी के लिए यह बहुत की शुद्ध और पोस्टिक अर्क होता है यह कोस्पेटिक बनाते देखिए यह आप गेख सकते जैल कि क्रीम है विल्ट यह फेश वॉश यह रोज वाटर है यह दूसरा से पूस्पू हमारें रहें यह इस टीविया से हम वाइट एक्सट बनाते हैं यह प्योर वाइट एक्सटेक्ट क्योंकि जो किसाम खेती करता है उसी का एक्सटेक्ट हम निकाल करके इसमें बनाते हैं यह हमारे पास हमें हाट केर जूस है वीट ग्रास पाउडर है यह आप देखे कितना सुन्दर यह एलोवीरा से हमने जो है साबन बनाया है हिसे पाउडर है सावन में भी करीवन हमारे पर 10 तरह के चाए इसमें हाप सरी दली है यह एलोवीरा महिरा के लिए स्व 문चर कफेड बना यह वेलोवीरा से बना हुए और इसके अंदर बहुत सारी कमपनी का यह हमारी कमपणी का जो का है जो की फिर कोश्टिट ऊंचाय का प्लेघ दिहां रखा जाता यह हमारा स्टाफ यह यह यहां पर ऊंलाइन दुए पूरा है इस बेलिंग करता है ऐक बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से जो है यहां पर यह कॉल सेंटर भी हम लोग काम करते हैं और अब हमारा काम करने का जो मकसद है कि हम पूरी इमानदारी से किसानों की और भारत के जो लोग हैं जिनको रोग लग चुका है आई डाइबटी ब्लड प्रेशर कैंसर केटनी जैसे भयानक बीमारियां इस देश में प्यापत हो चुकी हैं तो हम इस मिशन में हैं कि हम किसी भी तरह किसी एक तो किसान की इंकम को बढ़ाएं दूसरी लोगों को कैंसर जैसे भयाला रोगों से मुक्ति दिलाएं आईए मैं आपको और दिखाना चाहता हूं कि हम लोग क्या क्या कर वह हैं हमारे पास वाए स्वें साहिटा समू है सुंहां मारे पां सवें साहिता सम्हू है करीभन ड़ेर्टी के परतन बनाते हैं ये उलाते हैं ये लकड़ी गारेट गोबर का में भूला बनाते हैं इस पर्कार से बहुत सारी चीजसे जो है हमने रोजगार के रूप में बहुत सारे लोगों को रोजगार देने के मकसद से बना रखे दो सो लोगों से जादा हमारे आंकरमचारी काम करते हैं और जिसमें महिला करमचारी की संख्या जो है 97 परप्पिशत है तो मित्रों में सरिफ आपको यह कहना चाहता हूं कि आ हमारे आई आगे आप हमारे आँ देखिए आपको लगे और आपको विश्वास हो तो हमारे साथ जुड़िए और यदि आपको कुछ सीखने को मिले इसको सीख करके अपने जीवन में उताहीं जिससे की आप कुछ ना कुछ आगे बढ़ सकें और कुछ प्शेश काम कर सब nous झालो बो